अब ये जानते हैं कि किन ग्रहों के संयोग से शेयर बाजार में फायदा होता है और किन ग्रहों के संयोग से शेयर बाजार में नुकसान होता है, ये भी समझ लेते हैं। देखिए, अगर कुंडली में पंचम भाव, पांचवां खाना और इसका स्वामी मजबूत हैं तो शेयर बाजार में खूब सफलता मिलती है। पंचम भाव मजबूत हो जाए, पंचम भाव का स्वामी मजबूत हो जाए तो आप share market में अपनी किस्मत आजमा सकते हैं, आपको share market में सफलता मिल सकती है। अगर कुंडली में राहु अनुकूल होता है तो व्यक्ति शेयर बाजार में बड़ी सफलताएं पाता है। एकदम से share market में एंट्री करता है और एंट्री करने के बाद शेयर बाजार में उसकी सफलता की संभावनाएं काफी ज्यादा बढ़ जाती हैं। तो अगर राहु अनुकूल है तो व्यक्ति को शेयर बाजार में सफलता मिलती है। बृहस्पति अगर अनुकूल होता है कुंडली में तो व्यक्ति को कमोडिटी के व्यापार में लाभ होता है। जो वस्तुओं का मार्केट है, सोना है, चांदी है, मेटल है, दाल है, अनाज है, इसकी जो कमोडिटी का जो मार्केट होता है उसमें लाभ होता है अगर बृहस्पति कुंडली में अनुकूल होता है तो। बुध के अनुकूल होने पर व्यक्ति शेयर संबंधी अच्छी सलाह देता है। जिन लोगों का बुध अच्छा होता है वो share market को समझते हैं, जानते हैं और उसके हिसाब से लोगों को अच्छी सलाह भी देते हैं। और ऐसे लोग अच्छी सलाह भी देते हैं और share market से जुड़ा हुआ कोई व्यवसाय या कोई व्यापार भी करते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को खुद शेयर बाजार में पैसा नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोगों को शेयर बाजार में बहुत सफलता नहीं मिल पाती। अगर कुंडली में सूर्य राहु एक साथ हैं, चंद्र राहु एक साथ हैं या गुरु राहु एक साथ हैं तो शेयर बाजार से दूर रहना ही बेहतर है, क्योंकि ये कॉम्बिनेशन होने पर आप शेयर बाजार में एकदम से नीचे आ सकते हैं, एकदम से चीजें आपकी बर्बाद हो सकती हैं। अगर आपकी कुंडली के धन भाव में राहु हो तो शेयर बाजार में जाने पर व्यक्ति आर्थिक रूप से कभी-कभी बर्बाद हो जाता है। यानी कुंडली के दूसरे खाने में अगर राहु बैठा हो तो शेयर बाजार में जाने के पहले एक नहीं एक लाख बार सोचिए।
अगर राहु या केतु केंद्र स्थान में हो तो एक समय व्यक्ति शेयर बाजार में ऊंचाइयों पर पहुंच जाता है, एक समय में व्यक्ति शेयर बाजार पर बड़ी सफलता पाता है, लेकिन एक समय के बाद व्यक्ति दरिद्र हो जाता है, बिल्कुल सड़क पर चला आता है। राहु केतु का केंद्र में होना कब अर्श पर पहुंचा दे और कब फर्श पर पहुंचा दे, ये समझ पाना थोड़ा सा कठिन होता है। अब मान लिया कि आप share market से जुड़े हुए हैं, share market में पैसा लगाते हैं, share market में काम करते हैं, तो आप चाहते हैं कि कम से कम नुकसान ना हो, अगर फायदा ना भी हो ज़्यादा तो नुकसान ना हो, शेयर बाजार में थोड़ी बहुत सफलता मिलती रहे। तो शेयर बाजार में सफलता पाने के लिए क्या करना चाहिए, क्या सावधानियां रखनी चाहिए? सबसे पहले कुंडली के पांचवें खाने को और इसके स्वामी को देखिए कि आपके कुंडली का पंचम भाव कैसा है और इसका स्वामी कैसा है। इसके बाद ये देखिए कि आपकी कुंडली में राहु कैसा है, अच्छा है या बुरा है, और उसके बाद जाकर के शेयर बाजार के बारे में सोचिए। अगर राहु की दशा, महादशा या प्रत्यंतर दशा चल रही हो तो ऐसी दशा में विशेष सावधानी रखिए। शनि की साढ़े साती उतर रही हो या ढैया उतर रही हो तो शेयर बाजार से दूर रहना चाहिए। अब ये जानते हैं कि शेयर बाजार में सफलता पाने के लिए क्या उपाय करें। सलाह लेकर के एक पन्ना या एक गोमेद पहनने पर शेयर बाजार में फायदा होता है, लेकिन सलाह लेकर के ही पहनिएगा। रोज सुबह और रोज शाम 108 बार राहु के मंत्र का जप कीजिएगा, ओम रांग राहवे नमः। हर बुधवार को और हर शुक्रवार को मछलियों को आटे की गोलियां खिलाइएगा और एक चमकदार नीले रंग का ब्राइट ब्लू कलर का रुमाल अपने पास रखिएगा। एक चांदी का तारा बनवा लीजिए, स्टार, सिल्वर का स्टार बनवा लीजिए और इसको लाल धागे में डाल करके बुधवार को अपने गले में पहन लें, अगर शेयर बाजार से आपका कोई भी संबंध है तो।